चलिए, आपको class 10th में संस्कार एक चैप्टर का नाम है भारतीय संस्कार, तो वो चैप्टर से आप लोगों को जो मेन बातें हैं जो हम बताने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए, चैप्टर का नाम है भारतीय संस्कार। तो संस्कार कितने हैं देखिए, तो संस्कार जो है वो कुल 16 है। संस्कार कितने हैं? तो संस्कार 16 है हमारे भारतीय शास्त्रों के अनुसार, कुल 16 संस्कार है। ऑब्जेक्टिव में आए कि संस्कारों की संख्या कितनी है, तो संस्कारों की कुल संख्या 16 है, ठीक ना। ऑब्जेक्टिव में आप 16 मारेंगे। चलिए, संस्कृत में सब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है कि संस्कार क्या है, संस्कार का अर्थ क्या होता है, तो आपका आंसर है कि संस्कार का अर्थ होता है शुद्ध होना और सुंदर गुणों को ग्रहण करना। संस्कार का अर्थ क्या होता है? शुद्ध होना और सुंदर गुणों को ग्रहण करना, ठीक है। चलिए आइए प्रकार पूछे कि संस्कार कितने प्रकार के हैं, तो संस्कार प्रकार पूछे तो 5। संस्कार कितने प्रकार के हैं? तो 5 प्रकार के हैं संस्कार, ठीक है ना। चलिए, पहला संस्कार है जन्म पूर्व संस्कार, दूसरा है शैशव यानी बचपन संस्कार, तीसरा है शिक्षा संस्कार, चौथा है विवाह संस्कार और पांचवा है दाह संस्कार। इतना ही पर हम लोगों का जीवन लीला समाप्त हो जाती है, है ना। जन्म पूर्व संस्कार से लेकर के दाह संस्कार तक इतना से होते हुए हम लोग जीवन में गुजरते हैं और अंत में दाह संस्कार पर आके खत्म हो जाते हैं, यानी दाह संस्कार अंतिम क्रियाक्रम हो जाते हैं, हम लोग अल्लाह के प्यारे हो जाते हैं, है ना। चलिए, जन्म पूर्व संस्कार जो है वो कितने हैं? तो ऑब्जेक्टिव में आपको जन्म पूर्व संस्कार कितने पूछे तो 3, ठीक है ना। जन्म पूर्व संस्कार कितने हैं? 3। शैशव, इसी को बचपन बोलते हैं, ठीक ना, बचपन। बचपन संस्कार कितने हैं? तो 6, ठीक है ना। और शिक्षा संस्कार कितने हैं? तो 5। और विवाह संस्कार कितने हैं? तो 1। और दाह संस्कार कितने हैं? तो 1, है ना। चलिए, विवाह संस्कार भी 1 है, दाह संस्कार भी 1 है। अब जान लेते हैं कि 16 संस्कार जो है वो होता है कि नहीं, है कि नहीं। तो चलिए देखिए, 3 अच्छा 9 हो गया ना, 6 3 9 और 5 कितना हो जाएगा? 14, 14, 1 15 और 1 16, कुल मिलाकर के 16 संस्कार हुआ ना, हुआ ना 16 संस्कार। तो चलिए, संस्कारों की कुल संख्या कितनी? 16। शुद्ध होना और सुंदर गुणों को ग्रहण करना इसका अर्थ होता है। इसके प्रकार पूछे तो संस्कार 5 प्रकार के होते हैं: जन्म पूर्व संस्कार, शैशव संस्कार, शिक्षा संस्कार, विवाह संस्कार और दाह संस्कार, ठीक है ना। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए आइए जन्म पूर्व संस्कार को समझते हैं। जन्म पूर्व संस्कार उसे कहते हैं, लिखा हुआ है जन्म पूर्व संस्कार, है ना। जन्म पूर्व संस्कार यानी जन्म पूर्व, जन्म अपूर्व मतलब होता है पहले, यानी कि जन्म से पहले, जन्म से पहले के संस्कार है, ठीक है ना। तो जन्म से पहले के संस्कार क्या क्या है हम लोग समझेंगे। जब हम लोगों का जन्म या फिर किसी भी संतान का जन्म होता है तो उसके जन्म के पहले का संस्कार क्या क्या होता है उसे हम जानेंगे और समझेंगे, ठीक है ना। चलिए समझते हैं। जन्म से पहले तीन संस्कार होते हैं, गर्भाधान, पुंसवन और सीमांत, है ना। सब्जेक्टिव क्वेश्चन आए कि जन्म पूर्व संस्कार कितने हैं, नाम लिखे तो आपके सामने है। जन्म पूर्व संस्कार तीन है, गर्भाधान, पुंसवन और सीमांत। चलिए समझते हैं गर्भाधान, पुंसवन और सीमांत को। तो जब कोई भी माताएं गर्भावस्था में हो, गर्भाधान का मतलब होता है गर्भ का समाधान, गर्भ का समाधान उचित, ठीक है ना, उचित समाधान क्या हो। तो जब कोई माताएं गर्भ से हो, गर्भवती हो, तो उस समय में माताएं को क्या क्या मतलब करना है, क्या क्या काम नहीं करना है, क्या क्या चीज में सावधानियां बरतनी है और क्या क्या चीज में सावधानियां नहीं बरतनी, ये सारी बातों को हम लोग जानेंगे, ठीक है ना। तो चलिए चलते हैं। चलिए मान लीजिए कि देखिए ना, ये गर्भवती है, एक स्त्री है, तो ये स्त्री गर्भवती है तो इस समय में इनको क्या क्या नहीं करना चाहिए, है ना, क्या क्या नहीं करना चाहिए तो समझेंगे। जब कोई माताएं गर्भवती हो या गर्भ से हो तो उस समय सबसे अहम भूमिका होता है माता का, बच्चों के संस्कार का। बच्चों के संस्कार लाने में सबसे अहम भूमिका किनका होता है? माँ का होता है, ठीक है ना, माँ का। तो जब माताएं गर्भ से हो उस समय में माताएं को प्रसन्न रहना है हमेशा, खुश रहना है हमेशा, है ना, उनको उदास नहीं रहना है, उनको दुखी नहीं रहना है, उनको कोई कोई से गोतनी वोतनी जो होते हैं ना ये लोग से झगड़ा लड़ाई इसमें नहीं फंसना है, है ना, शांत स्वभाव से शांत चित्त होकर के रहना है, है ना। तो इसमें संतान बहुत सुंदर और विद्वान जैसे संतान जन्म लेते हैं। लेकिन माँ अगर इस गर्भवती अवस्था में किसी किसी से झगड़ा करेंगे, किसी किसी से, है ना, इधर के बात उधर करेंगे, झगड़ा लड़ाई, उदास रहेंगे, इसमें बच्चे पर असर पड़ता है और वो संस्कार किसमें प्रवेश होता है? बच्चों में संस्कार प्रवेश होता है। माँ जैसे जैसे प्रतिक्रिया करेंगे हो बच्चों में वो चला जाएगा, न्यूटन के तीसरा गति के नियम है कि नहीं, मतलब बच्चों में चला आएगा वो संस्कार जो माँ करेंगे, है ना। तो अहम भूमिका माँ का होता है। इस समय में कहा जाता है, हम लोगों को सुने होंगे कि पुराने जमाने के लोग क्या कहते हैं, जब माताएं गर्भवती हो और गर्भ से हो तो उस समय माताएं को तीन चीज नहीं देखना है गौर से, तीन चीजों को गौर से न देखना है। और तीन चीज क्या है देखिए ना, <laughs> उल्लू, ये बेचारे उल्लू को नहीं देखना है। देखिए तो कहा जाता है मान्यता के अनुसार कि जब माताएं गर्भ से हो, गर्भवती हो, तो उस समय माताओं को उल्लू के मुंह गौर से नहीं देखना चाहिए, संतान का मुंह उल्लू जैसे हो जाता है, है कि नहीं? ये सुनने को मिलेगा आप लोगों को। चलिए बिल्ली, गौर से बिल्ली का मुंह नहीं देखना है, नहीं तो संतान का मुंह बिल्ली जैसे हो जाता है। ठीक है, आइए बंदर, माताएं को उस स्थिति में गौर से किनको नहीं देखना है, तो बंदर साहब को नहीं देखना है। क्या कि कहा जाता है कि इसके जैसा जो गौर से जिसको माँ देखेंगे उसके जैसा मुंह हो जाता है, है ना। तो इसलिए सुनते होंगे कि माताएं को, जब माताएं गर्भवती हो तो उस समय उस माताएं को क्या करना है, सो करके उठते समय किनका मुंह देखे, पति का मुंह देखे, अपने पति का चेहरा देखे सोने के उठने के बाद। क्यों? क्योंकि पति जैसा उसके संतान का चेहरा हो, है ना। ऐसी संभावनाएं हैं कि जिनको माँ सबसे ज्यादा गौर से देखेंगे ऐसी स्थिति में, कितने दिन भी हो, गौर से जिनको देखेंगे ऐसी स्थिति में, उसके ऊपर ही संतान का चेहरा जो होता है चला जाता है, है कि नहीं? अब गौर से सुनिएगा, एक बात गौर से सुनिए। कभी काल होता है कि पति गयो परदेश, है ना, पति कहाँ गयो? परदेश। हमको भूले न जाना, परदेसी लौट के आना हो, परदेसी लौट के आना। जब पति परदेश चले जाए तो ये माताएं जो है अपना कोई भी काम, मतलब कोई सामान ही मंगवाना हो, किन से मंगवाएंगे? घर में अगर देवर और है तो देवर से मंगवाएंगे। किन से मंगवाएंगे सामान? ये देवर से सामान मंगवाएंगे। किन से? देवर से मंगवाएंगे, है कि नहीं? देवर से सामान मंगवाएंगे, देवर। और ये देवर है, सामान ला के देंगे, देवर को देखेंगे गौर से, मतलब हर समय देखते रहेंगे। देखिए माता जिनको सबसे ज्यादा देखेंगे गौर से, जिनको चेहरा इसमें ज्यादा छपेगा, उनके जैसे संतान का चेहरा चला जाता है, है ना। और हो सके देवरवा पर चला गया मुंह संतान के, ले भाई लोग एकरा पर गेलो की बात है, जरूर दोनों गड़बड़ रहो, है ना। <laughs> ऐसे दिक्कत हो जाती है। चाहे माँ अगर सबसे ज्यादा देखेंगे किनको, अगर अपने नैहर चली गई है तो भाई को देखेंगे तो इनके भाई जैसा मुंह हो जाएगा संतान का। अगर सास को देखे सबसे ज्यादा, सास पर चला जाएगा। नहीं सुनने को मिलेगा फुआ पर गेलै है कर मुँह, दादी पर गेलै है, अरे मामा पर गेलै है कर मुँह, चचा पर गेलै, सुनने को मिल जाता है ना। माता उस स्थिति में जिसको सबसे ज्यादा देखते हैं ना, उनके जैसा उसके संतान का मुंह होने की संभावना है, है ना। चलिए आगे क्या क्या नहीं करना है फिर माताएं को।
तो सो करके उठ करके अपने पति का मुंह जो है, अपने पति का चेहरा देखना है, ये पहला काम है माताएं को। और पति का क्या काम रहता है, जब उनकी पत्नी गर्भवती हो तो उस समय पति का ये परम धर्म है, परम कर्तव्य है कि पत्नी का सारा ख्याल रखे, इनको हिम्मत दे, कहे कि हम हैं साथ में, कोई दिक्कत हो कोई कमी हो हमें बताओ। पति को सपोर्ट करना है, साथ देना है ऐसी स्थिति में, ऐसा नहीं कि छोड़ देना है जैसे तैसे, तो उसमें माताएं दुखी रहेंगे, दिक्कत रहेंगे और उसका सारा संस्कार बच्चों पर जाएगा, है ना। अगर माताएं हमेशा खुश रहेंगे, खुश रहेंगे तो संतान हंसता खेलता रहेगा, हमेशा मुस्कुराता आएगा। नहीं तो संतान वैसी मुंह चोन के जन्म लेगा, ले कोई हंसी नहीं रहेगा मुंह पर, मुंह पर पानी नहीं रहेगा, है कि नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये पति का क्या धर्म होता है कि अपने पत्नी को ऐसी स्थिति में सुंदर कथा मतलब जो है करे, मतलब कुछ अच्छा विचार दोनों मिलकर के बातें करे, हंसी मजाक वाली बातें करे, है ना। भगवान का जो कुछ लाइन होते हैं, कोटेशन होते हैं, वो इनको पढ़ना चाहिए, जिससे संतान पर असर करता है, उसका संतान विद्वान जैसे जन्म लेंगे, है ना। संस्कार की बात है, संस्कार डाला जाता है, संस्कार अपने नहीं हो जाता है, है ना। संस्कार को डाला जाता है बच्चों में, वो किनके ऊपर होता है? माँ और पिता के ऊपर। तो सबसे ज्यादा जिम्मेवारी होता है वो माँ के ऊपर होता है, संस्कार डालना बच्चों में, है ना। तो चलिए माँ को उस स्थिति में, है ना, थोड़ा थोड़ा टहलना है, है ना, जहाँ तक हो सके टहले, अच्छी अच्छी बुक पढ़े, अच्छी अच्छी किताबें पढ़े, माँ को खुश रहे, प्रसन्न रहना है इनको। और पति इनको हमेशा सपोर्ट रखना चाहिए, है ना। तो खाने पीने पर ये सब कुछ में माताएं को उस समय ध्यान रखना है, जिसमें संतान हष्ट पुष्ट और बहुत अच्छे जन्म ले, है ना, सुंदर और हर रूप और गुणों से भरे सुंदर और सुसज्जित संस्कार उसमें रहे और संतान जन्म ले। तो ये है बातें जब माताएं गर्भ से होती है तो उस समय इनको क्या, हाँ, माताएं को खुश रखने के लिए और चीजें किया जाता है जो आप लोगों को पता है। ऐसी स्थिति में माताएं को होता है क्या, एक संस्कार डाला जाता है, और उस संस्कार का नाम है गोद भराई की रस्म, है ना। गोद भराई की रस्म आप लोग को पता है ना, फिल्म और में देखेंगे गोद भराई की रस्म जो होता है, ये गोद भराई की रस्म क्यों किया जाता है? किस्म किस्म के हजार हजार किस्म के लोग आएंगे, माताएं को आशीर्वाद देंगे, इनको प्रसन्न करेंगे, इनको खुशी होगी कि हम लोग को हमको लोग देखने आए हैं, ये बहुत खुश होंगे। और ये खुश होंगे तो इनके संतान के ऊपर असर करेगा, संतान प्रसन्न रहेंगे। तो माताएं को खुश रखने के लिए गोद भराई की एक रस्म है, है ना, जो गर्भ का समाधान करने के लिए किया जाता है गर्भाधान के अनुसार।
फिर इसमें एक और नियम है, हमारे गांव देहात में हम लोग को होता है कि जब कोई माताएं बहन गर्भवती हो तो उस समय में क्या किया जाता है, भेजाया जाता है खीर पूरी बना करके सधौर, है ना, भेजाया जाता है ना। याद कीजिए सभी लोग कि जब माताएं बहन गर्भवती हो तो उस समय रिश्तेदारों के यहाँ से खीर पूरी बना के भेजा जाता है कि वो खाएंगे तो प्रसन्न रहेंगे। इसलिए देखिए गर्भ के समाधान है तो क्या क्या नियम है जो लोग करते हैं, है कि नहीं। तो चलिए आप लोग जाने जहाँ तक हो जानते हैं, और नहीं तो इसमें से और बातें जहाँ तक हो हम आप लोगों को बताएं समझाएं, ठीक ना। तो ये था जो माताएं को क्या करना है क्या नहीं करना है ऐसी स्थिति में। तो फिर मिलेंगे <laughs> इसका अगला वीडियो लेकर के। जन्म पूर्व संस्कार के बाद है शैशव संस्कार यानी बचपन संस्कार, ठीक है ना। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, है ना। माँ के लिए एक सॉन्ग, है ना। चलिए एक सॉन्ग माँ के लिए हो जाए, क्योंकि हर माँ बाप बहुत मिन्नतें करते हैं, बहुत आराधनाएं करते हैं ईश्वर से, अल्लाह से, भगवान से कि हे भगवान हमें पुत्र हो पुत्री हो, है ना। संतान के लिए माता पिता क्या नहीं करते हैं, बहुत जतन करते हैं, तब जाके संतान होते हैं, ऐसे नहीं हो जाते हैं। तो चलिए एक माँ के लिए सॉन्ग, संतान प्राप्ति हेतु। चलिए, हाँ। छठी माई के घाटवा पर आजन बाजन बाजा बाजा बाइब हो। छठी माई के घाटवा पर आजन बाजन बाजा बाजा बाइब हो। गोदिया में होई है बालकवा त अर्घ देवे आइब हो। गोदिया में होई है बालकवा त अर्घ देवे आइब हो। चलिए, जय हिंद जय भारत, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।